करने वाले हैं एक ऐसी एक्टरिस के बारे में जो हमेशा से विवादों में खिरी रही है ये एक्टरिस है पूजा भट पूजा भट का आज कोई एक्टिंग के लिए नाम जाने ना जाने लिकिन इसकी कंट्रोर्सिस के लिए इसे हमेशा याद किया जाएगा पूजा का जन्म वातर 24 फरवरी 1972 को मुंबई में पूजा के पिता इंडिस्ट्री के जाने माने फिल्मकार है महेश भट पूजा का एक भाई है जिसका नमे राहुल भट फिल्मेकर धर्मेश दर्शन, सुनील दर्शन, मिलल नूथरिया, मोहित सुरी ये सब इसके रिष्टेदार हैं इमरान हाश्मी, उदिता गोस्वामी भी पूजा भट की रिलेटिव है पूजा भट गरीबे के करण पढ़ाई नहीं कर पाई इसका फादर महेश बट बेचरा बहुत गरीब था तब इसे स्कूल नहीं भेच पाया जिसके करण पूजा ने सिर्फ क्लास तीन तक की पढ़ाई की है क्लास तीन के बाद इसको मास्टर डिग्री दे दी गई की आप अग घर पर आराम करें क्योंकि ये मेडम महेश बट की आउलाद है शुरू से ही एक्टिंग के फिल्मे जाना चाहती थी यही करण था कि 12 वर्ष की एज में पूजा बट महेश बट के साथ फिल्म के सेट पर रेग्लर जाने लगी थी पूजा जब 17 साल की होई तो महेश बट ने इसे फिल्म डैडी से लाँच किया फिल्म में पूजा की काम की तारीफ हुई इसके बाद 1901 क्यामन में दिल है कि मानता नहीं में पूजा बट को फिर से बड़े लेवल पर लाँच किया गया आमीर खान के साथ जो फिल्म एक बड़ी हिट साबित हुई पूजा का पहला अफैर शुरुआ था राहुल राय के साथ जिसके साथ पूजा ने एक फिल्म की थी जिसका नाम तब फिर तेरी कहानी याद आई राहुल राय उस समय नया नया स्टार बना था लड़कियों का उस पर बहुत क्रश्ट था यही काराण था कि पूजा भी राहुल राय के प्यार में पागल हो गई महेश बट को जब इन दोनों के अफैर के बार में पता चला तो कहा जाता है कि महेश बट ने पूजा पर पाबंदी लगानी शुरू कर दी लेकिन पाबंदी के बाद भी जब पूजा और राहुल राय का रिश्टा नहीं तूटा तो महेश बट ने अपनी पावर का इस्तिमाल करके राहुल रहां का करियर बरबाद कर दिया इदर राहुल रॉय का करियर कड़लान पर आया तो उधर पूजा बट ने उससे अपना रिष्टा ही खत्म कर लिया राहुल रॉय से रिष्टा टूतने के बाद पूजा की नस्दीकियों की चर्चा होई मिथुन चक्रवर्थी के साथ दरसल मिथुन और पूजा बट ने एक फिल्मे साथ में काम किया था फिल्म का नाम था तड़ी पार इसी फिल्म के दोरान मिथुन और पूजा की बीच समद्नों की चर्चा होनी शुरू हो गई थी हाला कि मिथुन उस समय शादी शुदा था और मिथुन ने इसी बात का फायदा उठा कर इन दोनों का रिष्टा भी तोड़वा दिया दरसल महेश बट को जब पता चला कि मिथुन और पूजा की बीच में कुछ खिचड़ी पक रही है तो महेश ने मिथुन की वाइफ योगिता बाली से गुपचुप मुलाकात की और उसे मिथुन और पूजा की रिष्टे के बारे में बता दिया इसके बाद मिथुन की वाइफ ने मिथुन की नाक में नकेल डाली तो पूजा का मिथुन संग रिष्टा तूट गया महेश बट कभी चाहता ही नहीं था कि उसकी बेटी का किसी और के साथ रिष्टा बने इसलिए जब भी पूजा किसी से रिष्टा बनाती तो महेश टकला सौरी महेश पर तिक्डम बाजी करके दोनों का रिष्टा तुड़वा देता इधर बात अगर पूजा के करियर की की जाये तो पूजा ने अपने करियर में कई बहतरीन फिल्में तो दी लेकिन ये साल में दो साल में एक ही बार आती थी सड़क, जानम, जुनून, सर, चाहत ये कुछ ऐसी फिल्में थी जो पूजा की एक्टिंग के लिए आज भी जानी जाती है मित्वन सरिष्टे के बाद पूजा की लाइफ में आया आदित्य पंचोली आदित्य पंचोली के साथ पूजा की लाव लाइफ उस दोर में काफे ज्यादा चर्चाओं में रही थी लेकिन इसके बाद पूजा के साथ एक ऐसा बिवाद जुड़ा की पूरे देश में हंगामा मच गया स्टार डेस्ट मेगजीन के लिए पूजा बट और महेश बट ने एक लिप लॉक किसिंग सीन दिया ये किस आज तक सबसे ज्यादा घट्या किस माना जाता है क्योंकि ये एक बाप और बेटी के बीच में हुआ था इस किस के बाद सिर्फ बॉलिवुड में ही नहीं बलकि पूरे देश में हाग कार मच गया था लोग महेश बट और पूजा बट की आलोचना करने लगे थी लेकिन दूसरी तरफ महेश और पूजा को इन सबसे कोई पर्प नहीं पढ़ रहा था उल्टा एक बार मीडिया ने जब महेश से इस किस के बार में पूछा तो बेशर्मी से महेश ने जवाब दिया इस किस में बुराई क्या थी महेश ने आगे का कि पूजा अगर उसकी बेटी नहीं होती तो वो उससे शादी कर लेता इसके कई साल बात तक मीडिया में यही चाचा होती थी कि पूजा बट मैश बट के साथ रिलेशन्शिप में है एक बाप और बेटी एक दूसरे के साथ रिलेशन्शिप में थे और किसी ने भी इन दोनों के खिलाफ ना आवाज उठाई ना बॉलिवूड में किसी ने इन दोनों को बॉयकॉट किया उल्टा महेश और पूजा बट को इंडिस्ट्री में आज भी इजददार लोगों में गिना जाता है इसके कई साल बाद पूजा का नाम जोड़ा बॉबी देवल के साल बॉबी और पूजा एक साथ कई फिल्मी पार्टीज में दिखाई देने लगे थे कई इवेंट्स में दिखाई देने लगे थे और इस तरह इन दोनों का relation तूट गया। वहीं बात अगर करियर की की जाये तो महेश भट ने पूजा को अपनी बेटी नहीं अपनी property समझ लिया था। पूजा स्रिफ उनी फिल्मों में काम करती जिसे महेश भट बनाता या जिसमें महेश भट प्रोडियूसर होता या डिरेक्टर होता। हाला कि कुछ फिल्में पूजा बटने बाहर के बैनर की भी की हैं, लेकिन अपने पूरी करियर में 90% फिल्में उसने अपने पिता महेश बटकी की हैं, 1997-1998 के बाद पूजा का करियर धलान पर जाने लगा था, 1998 में कभी न कभी अंगारे और जख्म जैसी फिल्में तो दी, लेकिन सारी के सारी फ्लॉप, इन में से जख्म और मुवी जो थी वो हिट थी, लेकिन इसमें पूजा का रोल सपोर्टिंग रोल था, बहुत छोटा रोल था, वो लीड डोल में नहीं थी, बॉबी देल के बाद पूजा का नाम जुड़ा रणवीर शौरी के साथ, पूजा और रणवीर का रिलेशन कई सालों तक चला था, लेकिन इन दोनों के रिलेशन में सबसे ज़्यादा चचा प्यार की नहीं, बलकि लड़ाई जगड़ी की होती थी, इस रिलेशन का एंड भी बहुत ज़्यादा विवादों में रहा था, दरसल पूजा ने अपने ब्रेकप के दोरान रणवीर शौरी पर आरोप लगाया था कि रणवीर शराप पिकर उसकी पिटाई करता था, दूसरी तरफ रणवीर ने भी पूजा पर आरोप लगाय कि पूजा उसे धंकिया देती थी और अंडर वल्ड के नाम से डराती थी इन दोनों के लड़ाई और ब्रेक अप उस दोरान मीडिया की सिरुख्यां बना रहता था रणवीर से ब्रेक अप के बाद पूजा की लाइफ में आया परदीन खान परदीन खान उस दोरान काफी ज़्यादा चल्चाओं में रहता था इसके साथी उसका करियर भी ठीक ठीक चल रहा था दोनों का नाम लगबग दो साल तक चल्चाओं में रहा पिल्म का नाम था पाप फिल्म प्रॉप हो गई और अजब डिरेक्टर भी पूजा नहीं चल पाई वैसे संतान भी से ही पूजा ने प्रोडेक्शन में भी अपना हाथ आजमाने शुरू कर दिया था अजब प्रोडूसर पूजा की पहली प्रंथी तमना जिसमें एक्टिंग भी इसने खुद की थी पदीन खान के बाद पूजा की जिंदकी में एंट्री होई मनीश मकीजा की मनीश एक वीजे है और रेस्टोरेंट का मालिक है पूजा और मनीश की मुलाकात होई और दो महीने के प्यार में ही दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया फाइनली 2003 में पूजा और मनीश ने शादी कर ली 2003 में दोनों ने शादी किया और 2014 में दोनों ने तलाक ले लिया यानि 11 साल बात पूजा अपने पती से अलग हो गई 11 साल बात पूजा और मनीश जब अलग हुए तो दोनों की कोई संतान नहीं होई थी पूजा ने हाला कि शादी टूटने का कोई सटीक कारंटो मीडिया में कभी नहीं बताया लेकिन बीच बीच में वो ट्विटर पर इशारा जरूर करती थी कि पूजा शादी की बंदन में बंद कर नहीं रहना चाहती थी जिसमें से लगबख 24 फिल्में खुद मैश भट के बैनर की फिल्में थी यानि पूजा ने अपने करियर में 6 या 7 फिल्में ही ऐसी की जो बाहर के बैनर की फिल्में थी शादी के बाद भी पूजा भट का नाम सोहिल खान के साथ जुर चुका है हाला कि सोहिल खान के साथ पूजा का अफैर बहुत ज्यादा लंबा नहीं चला था पूजा और सोहिल का रिष्टा उसी तरह खामोशी में खत्म हो गया जिस तरह शुरू हुआ था पूजा के अगर पूरे करियर की बात की जाये तो पूजा का करियर सिर्फ विवादों में ही गुजरा है महेश भट ने जिस तरह पूजा के करियर को सिर्फ अपने बैनर तक सीमित कर दिया था उससे कहीं न कहीं ये महसूस होता है कि महेश बट पूजा पर एक पिता से अलग भी अपना हग जताता था महेश बट ने जिस तरह शुरू में पूजा बट के रिलेशन को तुड़बाया वो भी कापी हैरान करने वाला था महेश बट और पूजा का रिष्टा हमेशा शक के गेरे में रहा है और उससे भी हरानी वाली बात ये है कि दोनों बाप बेटी ने लोगों की इस गलत पहमे को दूर करने की कभी भी कोशिश ही नहीं की क्योंकि वो दोनों जानते हैं कि ये अपपा अपपा नहीं बलकि सचाई है वैसे महेश खुद भी यही चाहता था कि इन दोनों बाप बेटी का ये जो नाजैज रिष्टा है वो दुनिया की नजरों में आए यही गारण था कि दोनों बाप बेटी ने मैगजीन के लिए खुले आम किसिंग पोस्ट दिया था और यहां पर सिरफ महेश भट को गलत नहीं कहा जा सकता तूकि एक इनसान के दिल दिमाग में अगर गंदे विचार आ भी रहे हैं तो दूसरा उसे रोक सकता है दूसरा उसे समझा सकता है पूजा भट ने अपने पिता के गंदे विचारों में न सरफ साथ दिया बलकि एक गंदे और वेशर्मी वाले रिष्टे को जन दिया लाखो करोणों लोग आज भी अपना आइडल मानते हैं इने चार मिलियन से ज्यादा लोग मेश भट को ट्विटर पर पॉलो करते हैं चार लाख से ज्यादा पूजा भट को ये लाखों करोड़ों लोग क्या सीखेंगे इनसे दोस्तों कि बाप और बेटे इस तरह का गंदा काम कर सकते हैं मैं चौर लोगों पर इन बॉलिवुड या भार्णों का शायद कोई असर ना हो लेकिन जो टीनेजर्स हैं जो बच्चे हैं वो इन लोगों को फॉलो करते हैं इनसे सीखते हैं और इनके जैसा बनना चाहते हैं आज जरूरत है हमें आने वाली नसलों को सही रास्तों दिखाने की हमारे साथ इस मुएम का हिस्सा बनिया और इस मुएम को मजबूर बनाईए पूजा भट और मैश भट के इस रिष्टे पर आप क्या सोचते हैं कमेंट में आप भी अपनी बाथ अपनी राय जरूर रखें